Hello everyone, you are watching serial Siyapaa, जहां पे देते हैं शो से जुड़ी अमेजिंग अपडेट anupama के। आज रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि सुरेश रिवील करता है अपना ट्रैप। anupama बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है सुरेश को देखकर के काव्या वेट करती है Vanraj का। दादाजी और बा काव्या से कहते हैं बेटा तू टेंशन मत ले, तू शांत हो जा। Samar के स्टूडेंट्स यहाँ पर डिम्पी से मिलने आते हैं। वो डिम्पल से कहते हैं कि Samar का सपना था कि हम ये डांस कंपटीशन जीतें। तभी स्टूडेंट डिसाइड करते हैं कि लेकिन हम ये कंपटीशन अब नहीं जाएंगे। लेकिन यहाँ पर डिम्पी एंकरेज करती है स्टूडेंट्स को और कहती है आप डांस करो और जीतो। स्टूडेंट डिम्पल को वादा करते हैं और बाबूजी सोचते हैं कि Samar हमेशा से anupama जैसा ही था जो सब में सिर्फ खुशियां बांटता था और चला गया। मालती यहाँ अनु को डांस सिखाती है। वो रोमिल से कहती है कि क्या तुम बाहर जा रहे हो? मालती कहती है रोमिल से कि तुम मेरे लिए कुछ हेल्प करना चाहोगे, लेकिन रोमिल मालती के साथ मिसबिहेव करता है। बरखा सोचती है कि मालती शायद रोमिल को पसंद नहीं करती, जिसकी वजह से मेरे लिए तो फ़ायदा है। Vanraj anupama से कहता है, अनुज से कहता है कि तुमने मुझे रोका क्यों? वो कहता है कि मैं सबको मार दूंगा। Vanraj कहता है कि अगर सुरेश मर गया तो सोनू कभी भी जेल से बाहर नहीं आ पाएगा और इसीलिए हमने तुम्हें रोका। anupama कहती है Vanraj तुम शांत हो जाओ। काव्या किंजल यहाँ डिम्पल की तारीफ करते हैं। बा डिम्पल के डिसीजन के अगेंस्ट है और वो बहुत ज़्यादा अपसेट है बेबी को लेकर के। डिम्पल यहाँ पर एश्योर करती है बा को कि मैं अपना ख्याल रखूंगी। वो कहती है कि बेबी मेरे लिए अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिम्पल डिसाइड करती है कि वो Samar का सपना पूरा करेगी और हंसमुख काव्या किंजल सपोर्ट करते हैं। लीला यहाँ पर अभी भी डिम्पल के अगेंस्ट है। इधर काव्या डिम्पल से बात करती है और शेयर करती है उसके साथ कैसे वो विन करेगी कंपटीशन। Samar हमेशा से चाहता था कि वो anupama की जो डांस एकेडमी है उसकी सील हटा दे। काव्या यहाँ डिसाइड करती है कि वो डिम्पल की मदद करेगी। Vanraj लौट आता है। काव्या वरिड है Vanraj के लिए। वो कहती है कि तुमने हमारे बेबी के बारे में भी नहीं सोचा। Vanraj कहता है कि मेरा बच्चा Samar था जो मर गया, इसीलिए वो काव्या के बेबी को एक्सेप्ट करने से मना कर देता है। Vanraj काव्या से कहता है कि तुम बेबी को मेरे सामने मत लाना, अदरवाइज मैं सबको मार दूंगा और जैसे मेरा बेटा मर गया। anupama काव्या से कहती है तुम अपसेट मत हो, Vanraj अभी अपने होश में नहीं है। वो कहती है काव्या से कि तुम पेशेंट रखो, टाइम सब ठीक कर देगा। पाखी anupama के लिए वेट करती है। वो कहती है कि रिपोर्ट्स आ गई हैं और मुझे लगता है आपको मेरे साथ होना चाहिए। anupama सोचती है Samar के केस के बारे में, Vanraj के बारे में, डिम्पल के बारे में। वो कहती है कि भगवान मुझे हिम्मत दे सबको संभालने की। anupama अपने आप को शांत करती है। यहाँ पर Vanraj Samar की फ़ोटो से बात करता है। दादाजी Vanraj से कहते हैं कि तुम अपने आप के साथ में थोड़ा टाइम दो। इधर वो कहता है कि मैं सिर्फ अपने बेटे के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ। Vanraj हंसता है अपने दिल से। हंसमुख उसके लिए बहुत बुरा फील करते हैं। पाखी देखती है anupama को। anupama कहती है कि अनुज किसका कॉल था जब मैं घर से आई तब? अनुज कहते हैं anupama से कि मेरा यकीन करो, सिर्फ राइट टाइम का वेट करो। पाखी तभी अपनी माँ को बुलाती है। पाखी कहती है कि क्या हुआ? अधिक रिवील करता है कपाड़ियास को कि हम बहुत बेकार न्यूज़ लेकर के आए हैं कि पाखी कभी माँ नहीं बन सकती। पाखी रोती है। anupama से कंसोल करती है। किंजल पारितोष से कहती है शाहज को उसके प्लान के बारे में कि उसे UK shift होना है। Vanraj पारितोष से कहते हैं कि प्लीज़ मुझे मत छोड़ो। वो रेस्टलेस हो जाता है। काव्या Vanraj को कहती है कि आप रेडी हो जाइए फेस्टिवल के लिए। पारितोष कहता है Vanraj से कि मैं हैंडल नहीं कर पाऊँगा ये न्यूज़ और ना ही मैं सबको ये न्यूज़ दे पाऊँगा कि UK shift हो रहे हैं। anupama एडवाइस करती है पाखी अधिक को कि तुम क्यों ना एक बच्चा अडॉप्ट कर लो, जिनके बच्चे नहीं हो पाते वो भी तो माँ बाप का सुख ले पाते हैं। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में, जिसमें देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग कि आगे अब क्या होता है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।